हेलो, दिन की शुरुआत अगर हेल्दी ब्रेकफास्ट से हो तो क्या बात है। ये ओवरनाइट सोक्ड ओट्स रेसिपी है, चलिए बनाते हैं। मैंने रोल्ड ओट्स लिया है, इसे मैं पानी में 10 मिनट के लिए फूलने के लिए डाल दूँगी। ये देखिए क्वांटिटी आप अपने हिसाब से लीजिएगा। मैंने रख दिया और मैंने बादाम को छः सात घंटे पहले पानी में फूलने के लिए रख दिया था। मैं इसे छील लूँगी। मैंने बादाम छील लिया, डेट्स लिया है, चिया सीड्स है और बनाना है। इन सब का इस्तेमाल होगा, शुगर नहीं यूज़ करूँगी। और फ्लेवर के लिए सिनेमन पाउडर। अगर आपके पास आलमंड मिल्क है तब तो कोई बात नहीं है, नहीं तो चलिए फ्रेश बनाते हैं। पानी डाल के पीस लिया, अभी पानी ज़्यादा नहीं डालना है। इसमें मैं ऐड करूँगी डेट्स को, जो हमारे रेसिपी को मीठा बनाएगा। ये देखिए मैं डाल के मैंने इसकी भी पीस लिया। अब इसमें ऐड कर लेना है पानी, तो हमारा fresh almond milk with dates तैयार हो गया है। अब ओट्स भी फूल चुके हैं, इसे इसका पानी निकाल लेना है। एक बाउल में बनाना को अच्छे से मैश करना है। आप इसे फोक से या पोटैटो मैशर से अच्छे से मैश कर लीजिए, कुछ खास मेहनत नहीं करना है। ऐड करना है फूले हुए ओट्स, और ये देखिए अच्छे से फूल गया है और ये बहुत हेल्दी होता है। इसमें ऐड करना है फ्रेशली प्रिपेयर्ड आलमंड मिल्क, जो जिसमें ऐड हुआ है डेट्स, और साथ में चल जाएंगे दो चम्मच चिया सीड्स के। ये भी बहुत हेल्दी होता है हमारे लिए। बस इसे मिक्स करके फ्रिज में रख देना है रात भर। ढक दिया, ढक के मैं फ्रिज में रख दूंगी। ऊपर से टॉपिंग के लिए मैं सीड्स लिया है मैंने, पम्पकिन सीड्स और पिस्ता सीड्स और नट्स आप अपनी पसंद के ले सकते हैं। इसे रोस्ट कर लूँगी मैं। रोस्ट करने से ना बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। रोस्ट करके मैं इसे ग्राइंड कर लूँगी पल्स दे के, अच्छे से छोटे छोटे टुकड़े में ये कट जाएंगे। अब ये फ्रिज से निकल गया हमारा ओट्स ब्रेकफास्ट के लिए। देखिए कितना टेस्टी सा बना है। इसे एक बाउल में मैं डाल रही हूँ अच्छे से, जितना आपको चाहिए क्वांटिटी अपने हिसाब से। पिस्ता और नट्स सीड्स का मैंने टॉपिंग किया। फ्रूट्स अपनी पसंद के लीजिएगा। मेरे पास गोल्डन कीवी है, मैंने इसे छोटे छोटे टुकड़े में काट लिया है। मैं उसके ऊपर में डाल दूँगी। और मेरे पास है ड्राइड क्रैनबेरीज, मैं इसे भी ऐड करूँगी। इसके जगह आप किशमिश भी यूज़ कर सकती हैं। टॉपिंग आप अपनी पसंद की लीजिएगा। हेल्दी ब्रेकफास्ट रेडी है। एंड लास्ट में फ्लेवर करेंगे सिनेमन पाउडर से। ये देखिए, एंजॉय।